Hello everyone, स्वागत है आपका Irshad Ali motivation and education channel के ऊपर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट M S C second semester में है या फोर्थ सेमेस्टर में है, तो जब भी आप सेकंड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर में जाते हो तो आपको एक टॉपिक मिलता है और आपके एक सब्जेक्ट रहता है, हम ये कह सकते हैं। वो सब्जेक्ट जो होता है वो dissertation होता है या project होता है, राइट। तो आज हम जो आपको बताएंगे, हम आपको बताने वाले हैं आपके project के बारे में, राइट। और अगर आप फोर्थ सेमेस्टर में हैं तो इसे हम dissertation कहते हैं, राइट। अगर आप सेकंड सेमेस्टर में हैं, राइट, अगर आप M S C में हैं एंड सेकंड सेमेस्टर में हैं, ठीक है, और अगर आप M S C zoology या M S C chemistry में हैं, M S C physics है, राइट, M S C botany है, तो आपका यहाँ पे हो जाएगा dissertation फोर्थ सेमेस्टर के लिए, राइट। तो जब भी आप सेकेंड सेमेस्टर में होते हैं तो आपको बनाना पड़ता है project, और जब भी आप फोर्थ सेमेस्टर में हैं या फाइनल सेमेस्टर में हैं तो आपको बनाना पड़ता है dissertation, राइट। तो हम देखने वाले हैं dissertation project के जो बेसिक कंटेंट होते हैं और किस तरीके से आप टॉपिक को एक एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर काम कर सकते हैं, वर्क कर सकते हैं एंड सबमिट कर सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसमें, तो हमारा जो कंटेंट हमें ये पता होना चाहिए पहले। जब हमें एक कंटेंट पता होगा उसके बाद ही हम सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं और वर्क कर सकते हैं, राइट। तो अगर हम कंटेंट की बात करें तो अगर हम यहाँ पे लिखें अपना कंटेंट, सबसे पहला जो हमारा कंटेंट आता है वो आता है हमारा इंट्रोडक्शन, राइट राइट। इंट्रोडक्शन के बाद दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो हमारा है रिव्यू लिटरेचर का, रिव्यू लिटरेचर का। एंड थर्ड पॉइंट जो हमारा है, राइट, वो रहेगा हमारा object, right. And fourth point हमारा जो रहेगा वो रहेगा मटेरियल, जिसे हम कह सकते हैं method and material, methods and material, right. अभी तक आप लोगों को क्या समझ में आया कि जब भी हम project और dissertation के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें उसका कंटेंट पता होना चाहिए, राइट। कंटेंट में हमने बात की इंट्रोडक्शन की कि पहला पॉइंट हमारा जो होता है वो हमारा इंट्रोडक्शन होता है, एंड दूसरा होता है रिव्यू लिटरेचर का, राइट। एंड तीसरा हमने आपको बताया, हमारा जो तीसरा पॉइंट है वो है ऑब्जेक्ट का, राइट। एंड चौथा जो पॉइंट है हमारा वो है मेथड एंड मटेरियल का, राइट। तो मेथड भी आ गया है, मटेरियल भी आ गया है। उसके बाद हम पांचवा पॉइंट हम अपना करेंगे रिजल्ट का, राइट, कि हमारा रिजल्ट क्या निकल रहा है। Then six point हम करेंगे और डिस्कशन का, राइट। सो ये हमारा डिस्कशन हो गया। एंड सेवन पॉइंट हमारा होता है कंक्लूजन, एंड एट हम कह सकते हैं रेफरेंसेस। ये दोनों पॉइंट को चाहे आप साथ में ही लिख करके इंक्लूड कर सकते हैं, राइट। तो ये बेसिक हमारे कुछ पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी एक करके समझते हैं कि क्या क्या सारा चीज़ होता है, राइट। तो जब भी इंट्रोडक्शन के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले क्या, एक साइंटिफिक मेथड के तरीके से अगर हम बात करें तो आपको सबसे पहले क्या चाहिए? सबसे पहले हमें चाहिए टॉपिक। क्या चाहिए हमें? सबसे पहले आपको चाहिए टॉपिक आपका। वो टॉपिक क्या हो सकता है? वो टॉपिक बहुत सारे होते हैं और जब भी आप टॉपिक को चूज़ करते हैं तो मैं अपना अगर पर्सनल ओपिनियन बताऊं तो आपको करना ये चाहिए कि आपको देखना चाहिए कि आपको किस फील्ड में इंटरेस्ट है। सपोज़ करिए आप जूलॉजी के स्टूडेंट हैं, राइट। अब आपको चाहिए एक topic, I mean to say जैसे आपका एक सब्जेक्ट है एनिमल बिहेवियर है, राइट। तो उसमें आप पढ़ेंगे एनिमल बिहेवियर, एनिमल्स के एनिमल्स का जो रिएक्शन होता है, बिहेवियर है, पैटर्न है, पैटर्न ऑफ बिहेवियर वो कैसे होता है, वो अलग एक टॉपिक बन जा रहा है। तो जितने भी एनिमल्स उनका बिहेवियर आप देख सकते हैं, वो एक अलग टॉपिक बनता है। जैसे कि हम ये बोल सकते हैं टॉपिक में study of ants behaviour, right. First topic ये हो गया, मान लीजिए ये नहीं जमता है तो दूसरा टॉपिक अगर हम देखें, हमने आंट्स बिहेवियर देख लिया, राइट, और और भी एनिमल्स हैं, राइट, तो हम उसके बारे में देख सकते हैं। जैसे आप लिख सकते हैं स्टडी ऑफ अर्थवॉर्म, या इसी को आप लिख सकते हैं behaviour of earthworm, right. मान लीजिए थर्ड टॉपिक अगर हम बात करें तो आप स्मोकिंग ले सकते हैं, स्मोकिंग सिर्फ स्मोकिंग टॉपिक नहीं रहेगा, इसमें आपको ऐड करना पड़ेगा कि आप एक पर्टिकुलर एरिया में कितने स्टूडेंट हैं या कितने सारे लोग हैं जो स्मोकिंग करते हैं। सपोज़ करिए अगर आप आ, किसी भी एक आ, किसी भी एरिया में रहते हैं, लोकेलिटी में रहते हैं, तो वहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि पचास लोग ही रहते हैं, वहाँ पे जो पॉपुलेशन होगी वो पाँच सौ, दो सौ, हज़ार कुछ ऐसे ही पॉपुलेशन होगी। तो उनमें आपको स्टडी करना है। एक मिनिमम एज ले लीजिए, जैसे सपोज़ करिए आपने एटीन ईयर से ले लिया, राइट, एटीन ईयर्स आपने फोर्टी ईयर्स चूज़ कर लिया या फिफ्टी ईयर चूज़ कर लिया। इस ईयर के आप जितने भी आपको मिलेंगे मेल फीमेल स्टूडेंट मिलेंगे, सबका आपको चेक करना है कि वो कौन स्मोकर है कौन नॉन स्मोकर है, और अगर स्मोकर हैं तो उन्हें क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं, क्या क्या बीमारियां हैं उनके अंदर, और अगर नॉन स्मोकर हैं तो क्या कुछ बीमारियां हैं या फिर नहीं हैं। और स्मोकिंग में अगर हम बात करें तो एक तो होता है सिगरेट का स्मोकिंग होता है, राइट, एक तो सिगरेट के लिए है, एक आ, लोग बीड़ी भी कुछ लोग स्मोक करते हैं। तो अब ये दो कैटेगरी ले सकते हैं कि सिगरेट बीड़ी दोनों को हमने इंक्लूड करके स्टडी किया है। तो स्मोकिंग का अलग टॉपिक बन जाएगा जिसमें आप डिजीज़ भी चेक कर लेंगे और आप ये भी पता कर लेंगे कितने स्मोकर हैं, नॉन स्मोकर हैं, राइट। इसके बाद होता है एक अलग टॉपिक के बारे में बात करें हम, फोर्थ टॉपिक, जैसे वाटर क्वालिटी का हो गया, वाटर क्वालिटी। अब यहाँ पे वाटर क्वालिटी कई तरीके के कई तरीके का हम कह सकते हैं। जैसे कि एक हो गया हम जो डेली यूजेस में पानी को यूज करते हैं, जैसे ड्रिंकिंग के लिए हो गया, राइट। तो वो जो पानी जहाँ से आता है फिल्टर से ही आता है, पंप के थ्रू आता है, तो वो वाटर है कैसा, उसकी क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं अपने अपने एरिया में, राइट। तो एक एरिया में अगर आप चेक करेंगे तो आप इसमें बहुत सारा चीज़ देखेंगे, राइट। उसका टी डी एस क्या है, वाटर की वाटर में टी डी एस कैसा है, पी एच कैसा है, राइट। तो कई सारा चीज़ देखने के बाद आप इसका निरीक्षण कर सकते हैं और एक रिजल्ट आपको मिलेगा, राइट। तो ये वाटर क्वालिटी का एक हो सकता है, राइट। इसके बाद कुछ ऐसे भी टॉपिक्स होते हैं जैसे कि वायरल डिजीज़ के, राइट। जैसे एक डिजीज़ हमने देखा है ज़्यादातर हमारे आसपास एरिया में मिल सकता है, टाइफाइड हो गया। तो टाइफाइड कितने हैं सबका आपको स्टडी करना पड़ेगा, कितने ऐसे पेशेंट हैं जिनको टाइफाइड हुआ है, तो उसका आप बना सकते हैं एक हॉस्पिटल से आप डेटा लेकर के, अगर डेटा मिल जाए तो। तो ऐसे करके बहुत सारे टॉपिक हैं। तो टॉपिक के बारे में हम कभी डिस्कस करेंगे कि क्या आप टॉपिक क्या ले सकते हैं, राइट। तो एक मिसाल के तौर पे हम मान लेते हैं वाटर क्वालिटी का ही, राइट। तो ये जो वाटर क्वालिटी है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं आ, आंट्स बिहेवियर का मान लेते हैं, राइट। तो आंट्स बिहेवियर है तो इसमें भी कई सारा बिहेवियर पाया जाएगा। तो यहाँ से कुछ टॉपिक ले लेते हैं हम जिसे हम स्टडी करना मान लेते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने आंट्स बिहेवियर ले लिया, इसका इंट्रोडक्शन हमें लिखना पड़ेगा। इंट्रोडक्शन मिलेगा कहाँ? सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल ये है कि इंट्रोडक्शन आप कहाँ से लिखेंगे। इंट्रोडक्शन लिखने के लिए आपको कुछ चीज़ें चाहिए। क्या? पहले तो टॉपिक चूज़ करने से पहले आपको इंटरेस्ट होना चाहिए, सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे इरेज करके आपको बता देता हूँ, राइट। सबसे पहला चीज़ आता है यहाँ पे आपका इंटरेस्ट। कुछ भी टॉपिक चूज़ करने से पहले आपका उसमें इंटरेस्ट होना ज़रूरी है। अगर इंटरेस्ट नहीं है टॉपिक आपका कुछ भी ले लो, मन जब नहीं करे काम करने को तो कोई मतलब ही नहीं रहा, उसमें आपका इंटरेस्ट ही नहीं है तो उसमें काम करने, वर्क करने में, ऑब्जर्वेशन करने में कोई मज़ा नहीं आएगा आपको, राइट। तो इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है, इंटरेस्ट है तभी उस काम को करिए, सबसे पहला तो ये है। उसके बाद टॉपिक चूज़ करिए, राइट। इंटरेस्ट है, टॉपिक ले लिया आपने, और टॉपिक लेने के बाद क्या करना है, सबसे पहले आपको उसका इंट्रोडक्शन आपको पता करना है। इंट्रोडक्शन कैसे पता करेंगे? आप वो गूगल का यूज़ कर सकते हैं। कहाँ का? गूगल का। गूगल में भी आप सर्च करेंगे ना, उस टॉपिक को सर्च करना है, या गूगल स्कॉलर सर्च कर लीजिएगा साथ में, स्कॉलर्स। तो यहाँ पे आपको क्या होगा, आ, कई सारे उसी टॉपिक के रिव्यू मिल जाएंगे आपको। या सबसे सिंपल अगर मैं बताऊं आपको टॉपिक का इंट्रोडक्शन के लिए, तो इंट्रो के लिए आप क्या करेंगे, सपोज करिए आपका टॉपिक है आंट्स बिहेवियर का है, राइट। अगर आंट्स बिहेवियर आप स्टडी कर रहे हैं तो इसका आपको इंट्रोडक्शन लिखना है। तो इंट्रोडक्शन लिखने के लिए आप क्या करेंगे, आप गूगल में जा करके टाइप करिएगा ants behaviour, study of ants behaviour. वहाँ पे आपको मे बी आपको जाना पड़ेगा कहाँ, तो गूगल में जब जाएंगे सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे कई सारा वेबसाइट मिलेगा, राइट। तो किसी भी एक वेबसाइट को क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद लाइन से वहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन मिल जाएगा कई सारा टॉपिक का। बट अगर आप वहाँ से लिखते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको रेफरेंस लिखना, रेफरेंस को नोट करके लिखना है आपको, राइट। सपोज करिए आपने एक वेबसाइट ओपन किया और वहाँ से आपने एक पैराग्राफ ले लिया, राइट। तो पैराग्राफ ख़त्म होने के बाद आप देखेंगे वन, फिर दूसरा लाइन स्टार्ट होगा, उसके बाद टू, ऐसा करके लिखा रहता है पैराग्राफ ख़त्म होने के बाद। इसे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, क्लिक करेंगे तो आपको एक अलग सा रेफरेंस नज़र आएगा कि उस उतने टॉपिक को किसने दिया है, राइट। सेकेंड वाला क्लिक करेंगे तो वहाँ पे नज़र आएगा ये जो इतना आपने टॉपिक लिया वो किसने दिया है, तो वो रेफरेंस होता है। तो यहाँ से आपको रेफरेंस अलग अलग लिखना पड़ेगा अगर वेबसाइट से लिखेंगे तो। कुछ कुछ वेबसाइट में आपको नाम भी मिल जाएंगे, जैसे मान लीजिए कंप्लीट हुआ एक पैराग्राफ तो वहाँ से आपको वन ना लिख करके वहाँ पे लिखा रहेगा रेफरेंस का नाम कहाँ से लिया गया है, ठीक है। तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है, वही आप ट्राई करिए करने की। या सबसे बेस्ट तरीका ये है कि आप क्या करें, ants behaviour, study of ants behaviour search करके आप गूगल में टाइप करें पी डी एफ, राइट। जब आप पी डी एफ टाइप करेंगे तो कई सारे पी डी एफ आएंगे, ठीक है। वो उस पी डी एफ सबको डाउनलोड करना है और वहाँ भी इंट्रोडक्शन मिल जाएगा, और उस इंट्रोडक्शन से आपको क्या करना है, आपको कंटेंट लेना है, और एक ही पी डी एफ से सारा नहीं लेना है, अलग अलग तीन चार पाँच पी डी एफ से इंट्रोडक्शन लेना है, और वहाँ का जो रिव्यू लिटरेचर रहेगा और वहाँ का जो इंट्रोडक्शन के बाद पैराग्राफ के ख़त्म होने के बाद जो भी आपका रहेगा और रेफरेंस रहेगा उसे राइट डाउन करते जाना है कॉपी में कि यहाँ से हमने ये लिया था, नंबर वन रेफरेंस ये है, नंबर टू ये है। इससे आपका सिस्टम बनेगा, क्योंकि लास्ट में जब आप रेफरेंस लिखेंगे तो वहाँ पे हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो ये तो हो गया इंट्रोडक्शन कैसा आपको मिल जाएगा। बात करें रिव्यू लिटरेचर की, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में भी एक, एक और चीज़ मैंने नहीं बताया आपको, इंट्रोडक्शन में आपको ये लिखना पड़ेगा कि आप किस एरिया में स्टडी कर रहे हैं, राइट, कि आपका एरिया कौन सा है, वो किस स्टेट में आता है, ठीक है, उसकी ज्योग्राफिकल कंडीशंस क्या हैं, सारा कुछ आप लिख सकते हैं, मैप भी दे सकते हैं उस एरिया का, ज़्यादा बेहतर रहेगा। रिव्यू लिटरेचर कहाँ से लिखेंगे? रिव्यू लिटरेचर लिखने के लिए आपको जैसे मैंने बताया पी डी एफ आप डाउनलोड करेंगे तो सेकंड पॉइंट या थर्ड पॉइंट आपको रिव्यू लिटरेचर वहाँ पे मिल जाएगा। तो रिव्यू लिटरेचर आपको ध्यानपूर्वक लिखना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी कि आपको क्या क्या पॉइंट लेने हैं, क्या क्या नहीं लेने हैं, तो इसका बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। या अलग अलग वेबसाइट से भी आपको मिल जाएगा क्या रिव्यू लिटरेचर, वहाँ से भी लिख सकते हैं। गूगल स्कॉलर से भी मिल जाएगा आपको रिव्यू लिटरेचर, वहाँ से भी लिख सकते हैं, ठीक है। और किसी भी एक पी डी एफ से, एक वेबसाइट से सारा कुछ नहीं लिखना है, अलग अलग टॉपिक सेम है, अलग अलग वेबसाइट हो गया, अलग अलग गूगल स्कॉलर्स जो होते हैं उसके लिखने स्कॉलर्स के, और पी डी एफ से लिखने हैं। अब आता है ऑब्जेक्ट। आपने तो चूज़ कर लिया था कि हमने आंट्स बिहेवियर का स्टडी करना है, बट ऑब्जेक्ट क्या है आपका? आंट्स बिहेवियर में कई सारा बिहेवियर है ना, तो उसमें से क्या आप फाइंड करने वाले हैं, राइट। जैसे आप आंट्स में ही अगर हम बात करें तो कई सारे बिहेवियर होते हैं, जिनमें से एक है उनका ईटिंग बिहेवियर, वो ईट कैसे करते हैं, राइट, वो आप देख सकते हैं। आंट्स बिहेवियर आप स्टडी कर सकते हैं, उनका एग्रेशन क्या है, एग्रेशन को चेक कर सकते हैं, राइट। तो ऑब्जेक्ट आपको लिखना पड़ेगा कि आप किन किन टॉपिक के ऊपर गौर करने वाले हैं, क्योंकि आंट्स तो बहुत सारे हैं ना, स्पीसीज बहुत सारी है, तो आप स्पीसीज हो गया और उस स्पीसीज में आप क्या चीज़ फाइंड कर रहे हैं, ऐसा क्या है जो आपकी स्टडी को एक अलग पहचान देता है, औरों से अलग बनाता है, तो वो ऑब्जेक्ट आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आता है मेथड एंड मटेरियल। तो मेथड आपका है कौन सा, राइट, कैसा मेथड है आपका, सर्वे मेथड है, एक्सपेरिमेंटल मेथड है, क्या मेथड है। तो अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो आंट्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है एक्सपेरिमेंटल बिहेवियर आपका आ रहा है ना, क्योंकि एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा आपको।
अब जैसे स्मोकिंग वाला अगर आपका टॉपिक होता तो उसमें आप क्या करते, आप ये कह सकते थे कि हमारा सर्वे मेथड है, क्योंकि हम सर्वे करने जा रहे हैं, हम लोगों से बात कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं कि आप स्मोकिंग करते हैं या नहीं करते हैं, तो ये आपका सर्वे हो जाता। बट यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं है ना। तो मेथड और मटेरियल्स में तो आपको पता है कि हमने क्या क्या चीज़ें यूज की हैं सारा कुछ तैयार करने में। तो आप बहुत सारा ऐसा चीज़ मिलेगा जिसमें आप यूज कर रहे हैं, जार हो सकता है, ड्रॉप ड्रॉपर हो सकता है, राइट, बॉटल्स हो सकते हैं, वाटर हो सकता है, हनी हो सकता है, राइट, और शुगर हो सकता है, शुगर केन हो सकता है, फ्रूट्स हो सकता है, क्योंकि आंट्स को आप जब चेक करेंगे उनका ईटिंग बिहेवियर तो उन्हें पास लाने के लिए, उन्हें अट्रैक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ यूज़ करना पड़ेगी ना, तो वो आ जाएगा मटेरियल में कि आपने मटेरियल क्या लिया है। इसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, राइट। तो रिजल्ट में आपको लिखना है कि आपने जो भी ऑब्जर्वेशन किया, ऑब्जर्वेशन देखा, तो वो रिजल्ट जो था वो कैसा आया, राइट। उसके बाद डिस्कशन है आपका, फिर कंक्लूजन है, फिर रेफरेंस है। डिस्कशन आपको करना पड़ेगा कि जो रिजल्ट आ रहा है वो किस वजह से आ रहा है। डिस्कशन के अंदर आपको बताना पड़ेगा कि इतनी इतनी मात्राएं थी तो ये ज़्यादा हो गया तो ये रिजल्ट आ रहा है, ये कम हो जाएगा तो ये आएगा, तो डिस्कशन कर लेना है। फिर कंक्लूजन बताना है सभी का, उसके बाद लास्ट में रेफरेंस लिखना है। तो ये जो कुछ पॉइंट्स हैं इसको बहुत ही मद्देनज़र ध्यान रखते हुए आपको करना है, राइट। तो बेसिक पॉइंट तो यही होते हैं जो आपको एक dissertation तैयार करने के लिए हेल्प करते हैं। तो जो बेसिक पॉइंट्स है, मैंने आपको यहाँ पे बेसिक पॉइंट के बारे में बता दिया है कि ये बेसिक पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। अब किसी एक पर्टिकुलर वीडियो में हम बात कर लेंगे टॉपिक्स क्या क्या हैं, किस किस टॉपिक्स में आप वर्क कर सकते हैं। और अगर आप अपने कॉलेज की बात करें तो आप ऐसा टॉपिक यूज करिएगा क्योंकि आपके जो सीनियर्स होंगे आप उनका टॉपिक नहीं ले सकते। I mean जो आपके सीनियर होंगे जो अब रिसेंट ही निकले हैं पास आउट होकर के, अगर आप फोर्थ सेमेस्टर में हैं तो रिसेंट आउट जो हुए होंगे आपके सीनियर, उनका टॉपिक आप तो नहीं ले सकते। तो उनके जो सीनियर होंगे, आपके सीनियर के सीनियर, आप उनका टॉपिक ले सकते हैं। बस आपको ये करना पड़ेगा कि आप लोकेलिटी चेंज कर देंगे। सपोज़ करिए अगर एक स्टूडेंट है, उसने स्टडी किया था चिरमिरी में, और किसी एक चिरमिरी एक एरिया का नाम है, तो चिरमिरी में अगर एक किसी एक बच्चे ने, एक स्टूडेंट ने स्टडी किया था आर्म्स बिहेवियर के बारे में, राइट, या human A B O blood group के बारे में कि कितने ऐसे लोग हैं जिनमें ए बी ब्लड ग्रुप पाया जाता है, जैसे ए बी ब्लड ग्रुप वाले कितने हैं, बी वाले कितने हैं, ओ वाले कितने हैं, राइट, तो ये जो स्टडी करना है एक एरिया में, तो सपोज़ करिए किसी बच्चे ने किया था चिरमिरी के अंदर, एक क्षेत्र एरिया का नाम है चिरमिरी है, तो उसमें किया था किसी ने, आप सुपर सीनियर ने। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपना एरिया जो होगा, जैसे आप मनेन्द्रगढ़ में अगर रहते हैं, झगड़ा खान में रहते हैं, या आप खोंगा पानी में रहते हैं, या आप जबलपुर में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, इसी टॉपिक को लेकर के आप एरिया चेंज कर दीजिए कि मैं स्टडी कर रहा हूँ इस एरिया में, बाकी सारा कुछ तो आपका सेम ही रहेगा ना, तो रिजल्ट भी अलग आएगा, क्योंकि एरिया चेंज हो रहा तो ऑब्वियस सी बात है कि रिजल्ट ऑब्वियसली चेंज आएगा, क्योंकि सेम वहाँ पे सपोज करिए अगर चिरमिरी में अगर जो पब्लिक थी, अगर उस लोकल एरिया में अगर पाँच सौ पब्लिक थी तो यहाँ पे तो पाँच सौ नहीं पाई जाएगी ना, ज़्यादा हो सकता है तो कम हो सकता है। तो ये आप कर सकते हैं। तो ऐसे सुपर सीनियर कई सारे टॉपिक होंगे, आपको एरिया चेंज कर देंगे तो आपका काम बन जाएगा। तो एक आइडिया ये आपको मैंने दे दिया है, आप इस आइडिया पे आप अपने जो गाइडेंस होंगे उनसे बात कर सकते हैं, टीचर से, उसके बाद आप बिल्कुल ट्राई करिए। और जो भी टॉपिक जो कुछ भी समझ में ना आए तो हमें उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा WhatsApp Group भी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दिया, आप जा कर के ज्वाइन भी कर सकते हैं। एंड अभी हम स्टार्ट भी करने वाले हैं लेक्चर सीरीज, जिसमें हम second semester and fourth semester के टॉपिक्स को कवर करेंगे, राइट। तो छोटा सा अरसा होता है छः महीने का, तो पूरा टॉपिक तो हम नहीं कह सकते कि हम कर सकते हैं, कि हम क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल तो अकेला हूँ अपने चैनल के ऊपर, राइट। तो सारा कुछ अकेले करने में बहुत टाइम लग जाता है, क्योंकि आपके नोट्स भी तैयार करने पड़ते हैं, फिर आपको समझाना भी पड़ेगा, तो बहुत सारा काम रहता है जो कि आप खुद जब इस काम को करेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो अकेले करना बड़ा मुश्किल है दो दो क्लासेस का। तो सारा टॉपिक तो मैं नहीं कह सकता कि मैं कवर करा सकता हूँ, बट ये मैं कह सकता हूँ कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्ज़ाम में आते हैं वो ज़रूर मैं आपके यहाँ पे कंप्लीट करा दूँगा। उसके लिए आपको आ, कोई टेंशन नहीं लेना है, राइट। सो WhatsApp Group में आपको ऐड हो जाना है, जो डाउट हो आप पूछ सकते हैं, एंड जिनके पास मेरा पर्सनल नंबर हो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमने ये काम स्टार्ट किया है कि हम पी पी टी हो गया, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हम बनाते हैं, और जिन स्टूडेंट को बनवाना है वो बनवा भी सकते हैं। एंड सेकेंड थिंग ये है कि हम सिखाते भी हैं कि कैसे आप बना करके सीख सकते हैं, तो उसके लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं हमसे। एंड थर्ड चीज़ ये है, dissertation हो गया एंड project हो गया, वो हमें गाइड करते हैं स्टूडेंट्स को कि आप किस तरीके से बना सकते हैं, राइट। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेल भी कर सकते हैं आप, सारा कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक करिएगा, ठीक है। सो आज के इस वीडियो में हम बस यहीं तक क्लोज करते हैं। जो भी चीज़ें समझ में नहीं आई होंगी आप दोबारा से हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, राइट। सो अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारी नई वीडियो आती है सबसे पहले आपको उसकी जानकारी मिल सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा।